हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं आर्यन हुसैन स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल PETSDEEWANGI में। तो आप लोग पीछे देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आप लोगों का बीडीएफ का जो आप लोगों का जो ये गेट लगा हुआ है, ठीक है ना, ये आप लोग जगह जानते ही हैं। ये आप लोगों का बाबू डेरियन कैटल फार्म का पुराना वाला कैटल फार्म है, जहाँ पे अब आप लोगों का Sardar डेरियन cattle farm बन चुका है। तो आज मैं यहाँ का आप लोगों को कुछ कलेक्शंस दिखाना चाहूँगा। माशाअल्लाह बहुत ही अच्छी और बहुत ही बेहतरीन तैयारियाँ चल रही है यहाँ पे, ठीक है ना गाइज़। तो हम लोग अंदर चलेंगे और कुछ जानवर को आज मैं दिखाऊंगा। समझिए बस एक, एक टीज़र के तौर पे ये व्लॉगिंग है आप लोगों के लिए। तो हम अंदर की तरफ जाएंगे और कुछ जानवरों को आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। यहाँ पे माशाअल्लाह दो kankraj यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो रहे हैं और बादशाही तो मत पूछिए, एक अलग लेवल का चीज़ है। तो आइए मेरे साथ और चलते हैं लाइन की तरफ में और देखते हैं एक पर एक जानवर, ठीक है ना गाइज़। तो माशाअल्लाह आप लोग देख सकते हैं कि तैयारियां बहुत ही अच्छी और बहुत ही बेहतरीन चल रही है यहाँ पे, ठीक है ना। तो Sardar डेरियन cattle farm एक बहुत ही खूबसूरत सा कैटल फार्म है gowalbari का, और पिछले साल भी माशाअल्लाह यहाँ से बहुत ही अच्छा लॉट निकला है, जो कि हमारे बहुत ही नामी ग्रामी जो हमारे कस्टमर्स भी हैं यहाँ पे, वो लोग भी यहाँ से लेके जानवर गए। यहाँ की जानवर की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है ना भाई कि जानवर यहाँ पर वाइट मिलेंगे आपको, और एकदम मतलब मिल्की वाइट अगर आप लोगों को जानवर चाहिए भाई तो Sardar डेरियन cattle farm आप लोग आ सकते हैं, ठीक है ना। तो कलेक्शंस को मैं बस एक झलके दिखाते चला जा रहा हूँ भाई सबका, और एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसी व्लॉगिंग में। आप लोग वीडियो के साथ बने रहें और लाइन के साथ आप लोग आते रहे भाई, ठीक है ना। तो कलेक्शंस देखिए भाई, ठीक है। अभी ये सब जानवर बहुत से तैयार हो रहे हैं और बस मैं आप लोगों को इसलिए दिखा देना चाहता हूँ भाई कि Sardar डेरियन cattle farm अपने आप में एक बहुत ही हिट कैटल फार्म है भाई, ठीक है। अगर इस जानवर पे आप लोग फोकस करें थोड़ा, देखिए भाई ये <clears throat> व्लॉगिंग के तौर पे मैं बना रहा हूँ, जस्ट मैं आप लोगों को अभी एक चीज़ दिखा रहा हूँ। नेक की पोजीशन देखिए, इसकी नेक की चौड़ाई को देखिए, ठीक है। जानवर बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही हिट है। साथ ही साथ अगर इस वाले वाशी को आप लोग देख ले तो ये भी एक बहुत ही खूबसूरत सी वाशी है भाई, ठीक है ना। तो हम लोग लाइन के अब अंदर की तरफ में आ रहे हैं और आप लोगों को दिखाते हुए चले जा रहे हैं कि किस तरीके के जानवर यहाँ पे अभी मौजूद है। अच्छा, ये सीज़न का लगता है मुझे बहुत ही हिट kankrej होने वाला है। मैं बस झलके दिखा रहा हूँ इसकी, ठीक है। एक ट्रेलर के तौर पे इसका खास एक वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाऊंगा, लेकिन पूरा भी नहीं दिखाऊंगा। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द आप लोगों के सामने वो पूरा वीडियो आप लोगों के सामने हाजिर होगा, लेकिन अभी फ़िलहाल एक झलक देख लीजिए, ठीक है। तमाम जानवरों को मैं अभी जस्ट खाली आप लोगों को इस तरीके से दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए भाई, सींग की बनावट देखे और मतलब चौड़ाई देखे जानवरों में, ठीक है। दोनों के दोनों बहुत ही हिट जानवर हैं। मैं खुद चाहता हूं कि आप लोग अभी जानवर खुद अच्छे तरीके से समझे नहीं, बल्कि जब मैं जानवर को आप लोगों को दिखाऊं तब आप लोगों को जानवर की हाइट, वेट और आप लोगों की तंदुरुस्ती समझ में आए। साथ ही साथ यहाँ पे जो आप लोगों की बादशाह, ये देखिए भाई, ये जो बादशाह हैं ना भाई, टॉप लेवल्स बादशाह हैं जो कि मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ आप लोगों को Sardar डेरियन cattle farm से, बहुत ही हिट कलेक्शन से भाई। तो फिलहाल मैं आप लोगों को साथ ही साथ ब्लॉगिंग के साथ साथ ले आ रहा हूँ अपना। उसके बाद मैं आप लोगों को आह माशाल्लाह माशाल्लाह कि एक नंबर भाई, तो वो एक ही नंबर है भाई, एक नंबर पीस है भाई, ये देखिए, ठीक है। तो आए थोड़ा सा कैमरा को फ्लिप करते हैं और जानवर को अच्छे तरीके से आप लोगों के सामने हाजिर करते हैं। आइए मेरे साथ।
तो जैसा कि मैं आप लोगों को कह रहा था फ्रेंड्स कि यहाँ के जानवर जो होते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, ये देखिए। तो यहाँ पे आप लोगों को Sardar dairy and cattle farm में वाइट जानवर आप लोगों को मिलेंगे। एकदम मतलब क्या कहा जा सकता है, इनकी जो खूबसूरती, इनकी ताजगी ना भाई, इनके जानवरों में आप लोगों को देखने को मिलेगी भाई। ये पूट की उछाल देखें, ये बनावट, ये तराशा हुआ, ये खूबसूरत सा नगीना जो कि मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये आप लोगों का Sardar dairy and cattle farm का है। पीछे मैं आप लोगों को अभी नहीं ले जाऊँगा, वजह यह है पीछे मैं जानवर को इसलिए नहीं ले जाऊँगा क्योंकि भाई थोड़ी शिद्दत तो आपके अंदर भी होनी चाहिए कि आप भी जाकर देखें। और दूसरी चीज़, मैं इसका एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। फ़िलहाल मैं आप लोगों को एक ये टीज़र व्लॉगिंग है जो कि मैं आप लोगों के सामने हाजिर कर रहा हूँ, ठीक है ना। माशाअल्लाह कलेक्शन देखें भाई, मतलब नूर टपक रही है जिसामत से। तो ये होती है बनावट, ये होती है खूबसूरती और जानवर को वाइट रखना। बहुत सारे लोगों में आज मैं देख रहा हूँ कि जानवर जो ऐसे धब्बेदार हो जा रहे हैं भाई कि मतलब इतना ज़्यादा मतलब कलचाहा कलर हो जा रहे हैं कि मतलब जानवर की खूबसूरती असल जो उसकी रियल ब्यूटी है वो बर्बाद हो जा रही है भाई। तो वो रियल ब्यूटी को बर्बाद ना होने देते हैं हमारे Sardar dairy and cattle farm. Collections देखें, ऐसी ना जाने कितनी खूबसूरत सी हूर और परियां यहाँ पे आप लोगों को दिख जाएंगी, मिल जाएंगी। खूबसूरती तो माशाअल्लाह एक नंबर खूबसूरती यहाँ पे, ये देखिए भाई। तो ये सब होती है बनाने के अंदाज़। ओनर को होना चाहिए कि अपने जानवर को वाइट रखें। मैं हमेशा हर कैटल फार्म्स को यही सलाह देता हूँ भाई कि वो आप लोग अपने जानवर को वाइट रखने की कोशिश करें, क्योंकि कस्टमर का चॉइस होता है भाई वाइट जानवर। एज़ पर जितने भी कस्टमर्स हम लोगों के पास आते हैं ना, वो ये कहते हैं भाई कि मुझे एकदम अच्छा खूबसूरत सा वाइट जानवर चाहिए। अगर वाइट जानवर है तब बताएं भाई, मुझे ग्रे शेड में जानवर नहीं चाहिए। देखिए जानवर वाइट ही होते हैं, लेकिन उसे ऐसा कर दिया जाता है कि वो ग्रे हो जाते हैं। तो वो गलती आप लोग भी ना करें, जानवर को खूबसूरत वाइट करके आप लोग दिखाएं। जितना मतलब वाइट रहेगा जानवर उतना खूबसूरत लगेगा। लाइन देखें भाई, मतलब सजावट देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। और ये सब जानवर अभी आपके कैटल फार्म के अंदर हैं, हर तरफ से घेरा हुआ है, जिसमें लाइटनिंग थोड़ा सा नहीं आ पा रही है, तो मतलब कुदरती लाइट इसमें नहीं आ पा रही है अच्छे तरीके से। हर तरफ से जो है ना प्लास्टिक घेरी हुई है ठंडे के वजह से, लेकिन अब जो ठंडा है आहिस्ते आहिस्ते निकल रहा है, अब गर्मी अपने उरूज पे आ रही है आहिस्ते आहिस्ते। अब क्या होगा ना, धूप की किरणें और रोशनी जब इस पर पड़ेगी ना तो जानवर की असली खूबसूरती निखर कर बाहर आएगी, ठीक है। मुझे ये एक नंबर का जानवर, एक नंबर का हरियाणा जानवर मुझे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगा भाई। और ये जानवर जब निकलेगा ना तो अपना एक अलग रुआब लेकर निकलेगा। तो Sardar dairy and cattle farm का मुझे वीडियो ब्लॉग मतलब बनाने का सिर्फ एक ही मकसद है अभी फ़िलहाल, ताकि आप लोग ये भी जान ले भाई कि यहाँ भी जानवर बहुत ही खूबसूरत तैयार हो रहे हैं। और मैं ये गारंटी के साथ कहता हूँ भाई कि इस बार Sardar dairy and cattle farm से दोनों kankrej ऐसे निकलेंगे ना, जो यही kankrej के बारे में कह रहा हूँ कि ये दोनों kankrej यहाँ से ऐसे kankrej निकलेंगे ना भाई, जो कि समझिए कि टॉप टेन लेवल में इनका नाम टॉप फाइव के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि भाई ये जो चीज़ है ना, इतना भारी भारी kankraj मैंने अपनी इंटायर लाइफ में कभी नहीं देखा भाई। इस तरीके के इतने भरपूर, मतलब मैं अगर कह रहा हूँ भाई कि इतना वीडियो मैंने हम लोग घुर घुर के बनाते हैं, फिर चाहे वो जितना भी अपने जितना भी सीज़न में जब से मैं वीडियो बना रहा हूँ अब तक ऐसा kankraj मैंने नहीं देखा भाई जिसका वेट इतना ज़्यादा हो। सामने की सीना अगर देखेंगे ना भाई एक एक जानवरों की, तो आपके दिमाग घुर जाएगा देख के। और ऊपर से सिंग की बनावट देखे, आह माशाअल्लाह एकदम खूबसूरत गुलाई ली हुई है। दोनों के दोनों भारी kankraj है भाई। kankraj जिसे बहुत ही ज़बरदस्त और हेवी वेट kankraj चाहिए ना भाई, तो मुझे पहला बार kankrej को देखकर लगा हाँ भाई kankrej हो तो ऐसा हो। ये भाई ये ये एक नंबर का kankrej, ये भाई इतना भारी kankraj है ना, और इसके हिसाब से जस्ट सिर्फ इसके बगल वाला उन्नीस होगा और इसे मैं बीस कहूँगा। अब वो जो उन्नीस है ना भाई, वो ना जाने कितने ऐसे kankraj के सामने सौ हो, ठीक है ना, मतलब सौ नंबरिंग के हिसाब से, जैसे हम लोग कहते हैं ना ये उन्नीस है, ये थोड़ा बीस है, तो वो जो उसका इसका जो उन्नीस है ना, वो ना जाने कितने kankrej के ऊपर सौ हो जाए भाई, समझिए। तो ये बीस वाला कितना खतरनाक होगा, समझ रहे ना। ये देखिए चेहरे की बनावट, पक्का kankraj, असली नस्ल, असली kankraj। ये देखिए सिंग की बनावट देखिए, चेहरे की मतलब खूबसूरती देखिए भाई, बहुत भारी, बहुत भारी है। ये मैं आपको अगर कह रहा हूँ अपनी ज़बान से तो ये आप लोग खुद देख कर जाकर अपने सर पकड़ लेंगे भाई कि कितना भारी है भाई। और माशाअल्लाह ये मतलब नज़र ना लगे भाई इस चीज़ पर, मतलब अल्लाह तमाम बद नज़र से बचाए रखें इन दोनों को। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत चीज़ है भाई, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, हज़ारों बार माशाअल्लाह भाई इनकी खूबसूरती पर कि इन्हें नज़र ना लगे माशाअल्लाह। बहुत ही उम्दा चीज़ मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ Sardar dairy and cattle farm से। बहुत भारी kankraj है भाई, तो जो बहुत भारी भारी kankraj चाहते हैं भाई, मैं अगर कहूँगा भाई तो जोड़ा उठाएं भाई, इसे इसे जोड़ा ले, क्योंकि इसका पैटर्न का जोड़ा आपको इसी खटाल में मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं आप, आप लोगों को लेकर आया तो यहाँ पे आप लोगों के खूबसूरत खूबसूरत से ना आंध्रा का लाइन में ये आप लोगों का आंध्रा का जानवर का एक अलग लाइन है, ये देखिए। तो यहाँ पे एक मैं चीज़ देखा हूँ भाई कि हरियाणा का जानवर का लाइनिंग अलग, आंध्रा के जानवर का लाइनिंग अलग, मतलब ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है भाई। इससे क्या होता है ना, जानवर अच्छे तरीके से समझ आ पाते हैं और नस्लें समझ आ पाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं खूबसूरत खूबसूरत से जानवर को और भी मैं दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे भी बहुत ही बेहतरीन और ख़ूबसूरत से जानवर है माशाअल्लाह, बहुत ही उम्दा नस्ल के ये सब नस्ली जानवर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, खूबसूरती बहुत ही बेहतरीन। और ये भाई जो हमारे हैं, ये भाई की बनावट है भाई, ये सब, ये देखिए, मतलब जानवर को तैयार करना, हर हाथ से जानवर तैयार नहीं होते हैं भाई। तो ये इन भाई का मैं दिल से सलाम करना चाहता हूँ, इनके दिल से शुक्रिया कहना चाहता हूँ भाई कि इतने खूबसूरत खूबसूरत नगीने को ये तैयार कर रहे हैं। तो देखिए भाई, तैयारी मतलब दो चीज़ों से होती है, एक ओनर के माइंड से, दूसरा जिस लेबर को आप लोग रख रहे हैं अपने लिए, ठीक है, उसके हाथ से। तो मतलब देखिए बहुत ये जो लाइन है ना, इसे बहुत खूबसूरती से सजाना पड़ता है। मतलब देखिए पेन पेपर तो सबके पास रहेगा, लेकिन अक्स बनाने वाले के भी हाथ में वो कारीगरी होनी चाहिए कि किस तरीके के अक्स बना रहा है। तो बाकी यहाँ पे मैं दिखा देना चाहता हूँ भाई कि ये जो बड़ा सा बैल है, ये भी एक बहुत ही बड़ा बैल है भाई और बहुत ही उम्दा बैल है। तो मैं इसके अगर हाइट को आप लोगों को बताऊं तो क्या बताऊं भाई, ये बहुत ही ऊंचा बैल है भाई। अगर आप लोगों को काफ़ी अच्छा हाइट वाला भी बैल चाहिए तो यहाँ आप लोगों को मिल जाएगा। और मुझे लगता है कि पहले आप लोग ओनर से पूछ लीजिएगा कि भाई ये इस सीज़न के लिए है या ये आने वाले सीज़न के लिए, क्योंकि भाई बहुत सारे कलेक्शंस कुछ इस सीज़न के लिए भी हैं, कुछ आने वाले सीज़न्स के लिए भी हैं, ठीक है। उसके अलावा मैं अगर इस बैल के बारे में बात करूँ भाई तो काफ़ी ऊंचा बैल है भाई। ये देखिए फरीद को देखे कहाँ है और जानवर को देखे कहाँ है, मतलब हाइट हो तो ऐसी हो भाई। ये खूबसूरत सा बैल मुझे बहुत ही हिट लगा। और सबसे बड़ी बात है भाई एकदम मिल्की वाइट, ये खूबसूरती, ये बनावट। तो मतलब मैं बहुत सारे कैटल फार्म में गया भाई, अभी तक जहाँ जहाँ का मैं वीडियो आप लोगों को दिखाया हूँ, इस तरीके के जो वाइटनेस मुझे Sardar dairy and cattle farm में ही दिखा। इससे पिछले साल भी मुझे Sardar dairy and cattle farm में दूध का मतलब दूध को जो फेल कर रहे हैं, ऐसी खूबसूरती, ऐसी मतलब वाइटनेस, और वही चीज़ मैं फिर से देख रहा हूँ। ये बहुत ही बड़ी बात है भाई। तो अब हम लोग आ जाते हैं थोड़ा सा, हम लोग हरियाणा लाइन की तरफ में आ गए हैं हम लोग। ये देखिए तो हरियाणा की ये खूबसूरत से जानवर माशाअल्लाह, ये सब भी जानवर बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही बेहतरीन है। तो कुल मिलाकर मैं यही कहूँगा भाई कि अगर आप लोग अपना इरादा कर रहे हैं खूबसूरत जानवर लेने का, तो एक बार Sardar dairy and cattle farm पे मतलब आप लोग ज़रूर आएँ। यहाँ से भी आप लोगों को बहुत ही खूबसूरत और दिलनशीन, बेहतरीन, बहुत ही उम्दा, बहुत ही दिल के करीब जानवर आप लोगों को मिल जाएगी। ये देखिए खूबसूरती देखिए भाई, ये वाला जानवर मुझे बहुत ही पसंद आया माशाअल्लाह। ये जो सामने वाला जानवर है, इसकी सिंग की बनावट और इसकी इसका बॉडी का शेप, मतलब hats off to Sardar dairy and cattle farm, बहुत ही अच्छा जानवर को तैयार करे। ये जानवर को भी देखिए, ये भी बहुत ही खूबसूरत। तो भाई चॉइस आपके हाथ में है, आंध्रा भी आपके सामने, हरियाणा भी आपके सामने, और सब के सब खूबसूरत। तो भाई जानवर को वाइट रखें, मैं फिर से आप लोगों को कह रहा हूँ, जिस तरीके से Sardar dairy and cattle farm अपने जानवर को वाइट रखें, तो कुछ चीज़ें हैं भाई जो आप लोगों को समझनी चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि भाई खूबसूरती भाई सादगी में है, सादगी ही में खूबसूरती होती है, उस सादगी को ना ख़राब करें। जैसे जिस तरीके से देखिए इन, इनकी सादगी में, सादगी एक वो सादगी होती है भाई जिस पे ज़्यादा ताम झाम ना हो, और एक सादगी इसे कहा जाता है भाई कि एकदम खूबसूरत, वाइट तो मतलब वाइट, ठीक है। तो ये चीज़ें होनी चाहिए। तो जस्ट मैं एक व्लॉगिंग के तौर पर ये वीडियो आप लोगों के सामने हाजिर किया हूँ। इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द एक बहुत ही खूबसूरत सा वीडियो इनका आप लोगों के सामने आएगा।
तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स मेरी ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो मेरे चैनल PETSDEEWANGI को लाइक किया, सब्सक्राइब किया और शेयर किया। मिलते हैं अगले वीडियो पर एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम एंड अल्लाह हाफिज़।